हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं आप लोगों के बीच में जो एक अभी इशू चल रहा है कि भाई इन्वेस्टमेंट प्लान आप सबका बिल्कुल ही क्लियर नहीं है कि इन्वेस्टमेंट प्लान फैंटेसी में फैंटेसी में करना कैसे है। लगभग समझो कि सत्तर परसेंट जो हमारे यूजर्स हैं उसके पास तो ये बिल्कुल कंप्लेंट नहीं है, क्योंकि उनका मतलब सब कुछ सॉल्व हो गया है। लेकिन तीस परसेंट मेंबर जो है भाई वो अभी तक भी इशू में पड़ रहे हैं कि भाई हमको इन्वेस्टमेंट करना कैसे है। तो मैंने इसको लेके बार बार आप लोगों को बता दिया, लेकिन चलिए भाई साहब आप लोग जो सत्तर परसेंट हो वो भी और तीस परसेंट जो हो वो भी एक बार फ्रेश में समझ लीजिए इन्वेस्टमेंट प्लान हम लोग कैसे करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इक्वल इन्वेस्टमेंट जो आप मेरे मुंह से हमेशा सुनते हो, मैं हमेशा से लिखता हूं कि इक्वल इन्वेस्टमेंट करते जाओ। आप लोग वीडियो के अंत में बताना जो कर रहे हो इक्वल इन्वेस्टमेंट, उससे उसको प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। अब सुनिएगा आपको क्या करना है। जब भी इन्वेस्टमेंट करना है उससे पहले आप लोगों को इस बातों को ध्यान पे रखना है। आपके पास मिनिमम दस मैच का, देखो मिनिमम और मैक्सिमम दस मैच का बजट होना चाहिए। अब कोई दुनिया में कहता है कि तीन मैच चार मैच, बिल्कुल नहीं, आपके पास दस मैच का बजट होना चाहिए। बजट कैसे सेट करोगे उस बात को भी आप लोग ध्यान से सुन लो। अगर आपके पास एक हज़ार रुपीज़ मिनिमम, तो भाई मैं समझता हूँ सभी के पास एक हज़ार रुपीज़ होगा ही, ठीक है। जो भी फैंटेसी में आए होगे इतना रुपीज़ के लेके तो उतरे ही होगे। तो आप लोग दोस्तों दस मैच, इसका मतलब इसको दस से भागा दे दीजिए, तो तकरीबन आप समझ लो कि आपके पास बचेंगे सौ रुपीज़। मीन्स इसका मतलब यह है कि आपको पर मैच में सौ रुपीज़ लगाने हैं अगर आपके बजट है थाउजेंड रुपीज़ है तो। अगर दोस्तों आपका बजट दस हज़ार रुपीज़ है तो इसके आगे आप लोग एक और जीरो बैठा दीजिए, मीन्स एक हज़ार रुपीज़ आप लोग पर मैच में इन्वेस्टमेंट कर दोगे। अगर आपके पास दोस्तों बजट दस हज़ार रुपीज़ का है, मीन्स दस लाख रुपीज़ का, एक लाख रुपीज़ का है, तो आप लोग पर मैच में इन्वेस्टमेंट दस हज़ार रुपीज़ का करोगे, वो भी कंटिन्यू दस मैच, आगे पीछे कोई भी नहीं इन्वेस्टमेंट करना है। आपको बिल्कुल सिंपल और क्लियर इन्वेस्टमेंट प्लान लेके चलना है। आप लोग ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक बार मेरा बात मान के दस मैच में कर लो। उसके बाद आप लोग मुझे इस वीडियो कमेंट में जाके बताना कि राजा भैया आप जो बताए थे वो टिप काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। गारंटेड कहता हूँ भाई हंड्रेड परसेंट मेरा इस पर रिसर्च है। ऐसा नहीं कि मैंने आप लोगों को बस डायरेक्ट आके बोल दिया और आप लोग सुन लिए, ठीक है। इसके ऊपर मैंने हंड्रेड परसेंट काम किए हुए हैं। आप लोग अगर कंटिन्यू दस मैच में सेम इन्वेस्टमेंट प्लान के साथ खेलते हो तो आप लोगों को तगड़े प्रॉफिट होंगे। और दोस्तों मैं हमेशा से एक बात कहता हूं कि अगर मान लो कोई ऐसा मैच है जहां पे आपको Dream11 पे बेस्ट टीम नहीं बन रहा है आपका, तो भूल से भी उस मैच में एक भी रुपीज़ Dream11 पे मत लगाइए। अगर आपका टीम समझो कि सेम टीम सभी एप्लीकेशन पर बैठ रहे हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं, आप Dream11 पे खेल सकते हो। अगर आपके पास दोस्तों ऐसा मान लो कि कोई क्रेडिट के वजह से बड़े प्लेयर को छोड़ने पड़ रहे हैं और आप उसमें भी इक्वल इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती हो सकती है। तो उस मैच को आप या तो आप ये अगर सोच लियो कि मुझे सिर्फ और सिर्फ Dream11 पे ही खेलना है, तो उस मैच को या तो आप अवॉइड कर दीजिए, या दोस्तों आप दूसरे एप्लीकेशन पे जो खेलते हो वहाँ पे जाके आप लोग जिस भी एप्लीकेशन पे खेलते हो, मैं कभी किसी एप्लीकेशन रिकमेंड नहीं करूँगा आपको, जहाँ पे भी खेलते हो वहाँ पे जाके आप आंख बंद करके इक्वल इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। कोशिश कीजिएगा दोस्तों, अगर आप लोग इक्वल इन्वेस्टमेंट करिएगा तो आप लोग अच्छा खासा प्रॉफिट में जाइएगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैं आप लोग को बस यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग मेरा एक बार बात को मानो और 10 मैच में जो है कंटिन्यू एक समान इन्वेस्टमेंट करो। अगर आप करते हो पाँच हज़ार रुपीज़ पर मैच में तो आपको 10 मैच में कंटिन्यू पाँच हज़ार करना है। ऐसा नहीं कि आप जीत गए तो बढ़ा दोगे, आप हार गए तो कम कर दो, कुछ भी नहीं। आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो बिल्कुल फिक्स है, उसमें आप लोगों को कुछ भी आगे पीछे नहीं करना है। क्योंकि दोस्तों आप मान लो कि एक मैच में आपने जीते पाँच सौ रुपीज़, ठीक है, दूसरे मैच में आप फिर से जीत गए सात सौ रुपीज़, तीसरे मैच में आपने फिर से जीता हज़ार रुपीज़ मान लो, चौथे मैच में आपने जीता चार सौ रुपीज़, ठीक है। अब पांचवें मैच में आपने क्या किया, पाँच हज़ार रुपीज़ लगा दिया, वो हार गए। तो वह चारों मैच में जो प्राइस जीते हुए थे सब का सब कुछ भी नहीं, सारा का सारा लॉस में चले गए आप। तो कहने का मतलब ये है कि आपको एक समान इक्वल इन्वेस्टमेंट पकड़ के चलना है। और अगर आप 10 में से 6 मैच भी विन कर जाते हो, जो कि मैं 3 मेंबर स्पेशलिस्ट हूँ, आप लोगों को मालूम ही होगा, तो आप लोग तगड़े प्रॉफिट में चले जाओगे। जहाँ पे मेरी विनिंग परसेंटेज तकरीबन 70-75 के आसपास रहती है, तो भाई आपका लॉस में जाने का कोई चांसेस ही नहीं बनता। बस आप लोग Investment Plan के साथ छेड़खानी मत करना। बाकी दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर बताइएगा मुझे कि आप लोग को ये Investment Plan कैसा लगा, जो यूज़ करते होगे वो भी दोस्तों अपना फीडबैक देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और दोस्तों अगर आपको ये टिप अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और फाइनल अपडेटेड टीम जिस भी मैच का मैं पोस्ट करता हूँ टेलीग्राम, टेलीग्राम पे करता हूँ, तो टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए आप लोग को छोटा सा काम करना पड़ेगा, कमेंट बॉक्स के सबसे टॉप कमेंट में जाने पड़ेंगे, उस पर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।